हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं श्वास लेने की प्रक्रिया। श्वास लेने की प्रक्रिया को हम ब्रीदिंग कहते हैं, ठीक है। ब्रीदिंग में क्या होता है बच्चों कि जो लंग्स होते हैं, जिन्हें हम फेफड़े कहते हैं, उनमें एक निश्चित दर में, एक लिमिटेड अमाउंट में क्या होता है, रेट में, लिमिटेड रेट में वायु जो है वो भरी जाती है और निकाली जाती है, जिसको हम सांस लेना या श्वासोच्छ्वास कहते हैं। इस क्रिया में वायु का फेफड़ों में पहुंचना एवं श्वसन क्रिया के उपरांत वायु का बाहर निकलना सम्मिलित है। मतलब फेफड़ों के अंदर गैस जो है वो अंदर जाएगी और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो बाहर निकाली जाएगी, ठीक है। तब हम इस क्रिया को सांस लेना कहते हैं। जो स्तनधारी प्राणी होते हैं उनमें लंग्स कैसे होते हैं, लचीले होते हैं, पेशी विहीन होते हैं और स्पंजी होते हैं, जिसमें फेफड़ों का संकुचन एवं फैलाव स्वयं नहीं होता है। ये जो कॉन्ट्रैक्शन है और रिलैक्सेशन है, ये थोरेसिक कैविटी के कॉन्ट्रैक्शन और डायलेशन पर निर्भर करता है। वक्षीय गुहिका को हम डोर्सल साइड पर वर्टिब्रल कॉलम द्वारा, वेंट्रल साइड पर स्टर्नम के द्वारा तथा लेटरल साइड पर रिब्स के द्वारा, अग्रभाग में नेक के द्वारा और पीछे की ओर डायफ्राम के द्वारा घिरी रहती है। ये बात हम वक्ष की गुहिका के बारे में कर रहे हैं कि वक्ष की गुहिका का फॉर्मेशन कैसे होता है। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कि वक्ष की गुहिका में ऊपर वाले साइड में नेक रीजन है, नीचे वाले साइड में डायफ्राम रीजन है, है ना, और साइड में रिब्स आपको दिखाई दे रही हैं, है ना, और पिछले साइड में आपको दिख रहा है बैकबोन का एक हिस्सा, जहाँ पे बैकबोन लिखा हुआ है बच्चों, ठीक है। अब आप देखें कि डायाफ्राम जो है ये भी एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। डायाफ्राम एक मस्कुलर स्ट्रक्चर है, पेशीय संरचना है जो एब्डोमिनल वॉल को थोरेसिक कैविटी से पृथक करती है। याद रखिएगा, ये एब्डोमिनल वॉल मतलब उधर की जो भित्ति है उसको थोरेसिक कैविटी से अलग रखती है। पृथक रखना मतलब अलग रखना, ठीक है। नॉर्मल जब फेस होता है, सामान्य अवस्था में ये डम्बल शेप स्ट्रक्चर होता है तथा डायाफ्राम जो है वो फ्रेनिक जो नर्व है उसका नाम है फ्रेनिक नर्व के द्वारा इनर्वेटेड होती है, है ना। और डायाफ्राम पर रेडियल मसल जो है वो अरेंज रहती है। याद रखिएगा, डायाफ्राम पर रेडियल मसल जो है वो विन्यासित रहती हैं या अरेंज रहती हैं। जो प्रत्येक जो रिब्स हैं, प्रत्येक दो पसली हैं, उनके बीच में दो दो ऑब्लिक मसल की एक बैंड्स जो है या पट्टियाँ लगी होती हैं। इन जो बैंड्स हैं या जो मसल्स हैं उनका नाम आप याद रखिएगा बच्चों। ये दो मसल्स होती हैं, एक होता है इंटर इंटरकॉस्टल मसल, है ना, और दूसरा है external intercostal muscle. Intercostal word common है बच्चों, इंटरनल और एक्सटर्नल आप लोग अच्छे से याद रखना। हाँ, तो इंटरनल जो मसल है इसका पश्च सिरा मतलब पिछला सिरा जो है पिछली पसली पर बाहर की ओर तथा अग्र सिरा आगे की पसली पर अंदर की ओर लगा रहता है, ठीक है। और जो एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल है ये कहाँ पे प्रेजेंट है? वेंट्रल साइड से तथा पिछली पसली, पसली मतलब रिब्स के डोर्सल भाग से रिलेटेड रहता है। डायग्राम को ध्यान से देखिएगा और समझिएगा कि मैकेनिज्म ऑफ Respiration में क्या होता है, और डायग्राम ज़रूर बनाइएगा बच्चों। पहला आपको पोजीशन में क्या दिख रहा है? एक्टिव इंस्पिरेशन दिख रहा है, है ना। एयर जो है वो अंदर आता हुआ आपको दिख रहा है। प्लूरल मेम्ब्रेन मतलब लंग्स की मेम्ब्रेन को प्लूरल मेम्ब्रेन कहते हैं। रिब्स जो है वो क्या हो रहे हैं? अपने वॉल्यूम को बढ़ा रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, रेज्ड हो रहे हैं। तो एयर जो है वो अंदर की ओर आ रहा है, एयर अंदर की ओर एंटर कर रहा है और लंग्स जो है वो एक्सपेंडेड हो रहे हैं, है ना। और डायाफ्राम क्या है? डायाफ्राम जो है वो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है और नीचे की ओर धंस रहा है, नीचे की ओर, है ना। लोअर पोजीशन में आपको डायाफ्राम दिखेगा हवा आने के लिए। यहाँ पे जो लंग्स का वॉल्यूम है वो क्या हुआ है? एक्सपेंडेड हो रहा है, है ना। और रिब्स जो है वो बाहर की ओर जा रहे हैं, दिख रहे हैं, फूल रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखें कि सेकंड पोजीशन पे आप देख सकते हैं कि डायाफ्राम क्या हो रहा है। पैसिव इनहेलेशन में क्या होता है कि डायाफ्राम जो है, diaphragm relaxed and raised, diaphragm relaxed होगा, दिखेगा आपको ये एरो जो दिख रहे हैं डायाफ्राम के ऊपर के, वो ऊपर की ओर जा रहे हैं, डायाफ्राम रिलैक्स हो रहा है। तो रिलैक्स होने से क्या होता है कि लंग्स के ऊपर प्रेशर पड़ता है और लंग्स जो है, lungs return original volume, lungs जो है वो अपने ओरिजिनल वॉल्यूम में आ जाती हैं। और रिब्स की भी पोजीशन आप देखिएगा, पहले रिब्स जो थे वो रेज्ड थे, बाहर की ओर जा रहे थे, अब रिब्स जो है वो अंदर की ओर नेचुरल पोजीशन पर आ जाएँगे और बैकबोन तो अपने पोजीशन में आ चुका है, ठीक है। तो इस तरह से आपको याद रखना है कि मैकेनिज़्म ऑफ Respiration में कौन-कौन सी चीज़ें शामिल होती हैं, ठीक है। और आपको अच्छे से आंसर देना है बच्चों, जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसी का ही आंसर देना है। इससे पहले भी मैंने एक और Respiration की ब्रीदिंग मैकेनिज़्म में मसल्स का, इंटरकॉस्टल मसल वाला एक वीडियो बना के रखा है। वीडियो को पूरा देखिए और जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज़ उनको शेयर कीजिएगा ताकि उनको ज़्यादा से ज़्यादा इसका लाभ मिल सके। और ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा, आपको अच्छा लगेगा तो मैं और वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। ओके बच्चों, ऑल द बेस्ट।